जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं पंडित आशीष शर्मा। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मीन राशि के जातकों के लिए वर्ष 2023 के अंदर चार ऐसे मुख्य ग्रह जिनको हम बाह्य ग्रह कहते हैं या ये कह सकते हैं इनके बिना कोई भी कुंडली कोई भी राशि अधूरी है, वह हैं शनि, राहु, केतु एवं बृहस्पति। अब इनका गोचर 2023 के अंदर आपकी राशि से कहाँ किस भावों में चलेगा, उसका क्या फल होने वाला है। साथ ही साथ वर्ष 2023 में शनि भी और बृहस्पति भी दोनों वक्री भी होंगे, राहू केतु का राशि परिवर्तन भी होगा और शनि की साढ़े साती का पहला चरण भी शुरू हो जाएगा मीन राशि के जातकों के लिए। तो इन सब का क्या फल रहने वाला है, सिर्फ 2023 के ऊपर आपके ऊपर क्या प्रभाव रहेगा इन मुख्य ग्रहों का, क्योंकि बृहस्पति को किसी भी कुंडली के लिए किसी भी राशि के लिए पांच ऐसे जगहों का कारक कहा जाता है जिसके बिना कोई भी राशि कुंडली अधूरी है। धन, धन संचय, भाग्य, फल देना, कर्म देना, कर्म का फल मिलना, संतान, संतानोत्पत्ति, पैसा, सम्मान, ये बृहस्पति से मिलते हैं। वहीं शनि है कर्म फल प्रदाता, आपसे लगातार निरंतर कर्म कराने वाला जो ग्रह है वो शनि है। इसलिए सबसे पहली चर्चा ही मैं शुरू करूंगा यहाँ शनि के बारे में, क्योंकि शनि आपकी राशि से द्वादश भाव में ट्रांजिट करते हुए आपके ऊपर इंडिकेशन डाल चुके हैं कि आपको साढ़े साती का पहला चरण स्टार्ट हो गया है। अब शनि आपकी राशि से द्वादश भाव में ट्रांजिट करेंगे, ढाई वर्ष तक ये ग्रह यहीं रहेंगे। हम यहाँ स्पेशली बात करेंगे 2023 की कि शनि 17 जनवरी 2023 को राशि परिवर्तन करेंगे। राशि परिवर्तन करते ही शनि मकर राशि से निकलकर कुंभ में प्रवेश करेंगे। यहाँ शुरू होगा साढ़े साती का पहला चरण। चंद्रमा से बारहवें घर में गया हुआ अशुभ ग्रह चिंताएं देता है। ये शास्त्रीय नियम है कि चंद्रमा से बारहवें घर में अशुभ ग्रह जैसे राहु, केतु, सूर्य, मंगल, शनि, ये अगर राशि से यानी चंद्रमा से बारहवें घर में ट्रांजिट कर रहे हों तो ये प्रॉब्लम देते हैं, बेचैनी देते हैं, अनिद्रा देते हैं। इसको माइंड के लिए अच्छा नहीं माना जाता। शनि क्योंकि एक राशि में ढाई वर्ष तक चलता है, इसलिए ये प्लेनेट लंबे समय तक प्रभावित करता है। चंद्रमा सवा दो दिन में बदलने वाला प्लेनेट है यानी राशि। शनि ढाई वर्ष तक एक ही राशि में रहता है। चंद्रमा वाइट है, शनि का आवरण ब्लैक है। चंद्रमा और शनि एक दूसरे के मित्र नहीं हैं। आपकी राशि से द्वादश में गया हुआ शनि स्ट्रेस तो देगा, ये बात तो पक्की है कि चंद्रमा से द्वादश में गया हुआ शनि स्ट्रेस देता है, प्रॉब्लम देता है। वहीं शनि की तीसरी दृष्टि जब धन भाव पर आ रही होती है तो इसको कहते हैं पैसे से संबंधित संघर्ष बढ़ेगा, क्योंकि शनि की तीसरी दृष्टि जिस भाव पे हो उस भाव से संबंधित संघर्ष को बढ़ाने वाली होती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो पैसा नहीं देगा, वो पैसे से संबंधित संघर्ष को बढ़ाएगा। अब शनि द्वादशेश होके द्वादश में अपनी राशि का कोई भी ग्रह अपने भाव को नहीं बिगाड़ता कि शनि यहाँ पर द्वादशेश होकर द्वादश में रहेंगे, यानी बारहवां घर ज़्यादा इफेक्टिव हो रहा है और ये एकादश लाभ का मालिक है। लाभ के लिए बाहर जाना, लाभ कमाने के लिए दूर से जुड़ना, लाभ कमाने के लिए ट्रैवलिंग्स होना, लाभ कमाने के लिए दूर स्थान पर भ्रमण, टूर, ट्रैवलिंग्स, यात्रा, एक्सपोर्ट इंपोर्ट, विदेश से जुड़कर पैसा कमाने का जो मौका देता है वो यही ग्रह देगा। यानी ये शनि भले ही साढ़े साती में होंगे तो साढ़े साती का पहले चरण का इफेक्ट तो ये देंगे ही, वो तो शनि का स्वभाव है। लेकिन आपको और उसके अलावा क्या-क्या दे सकते हैं ये भी तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप सिर्फ एक ही चीज़ को लेके बैठ जाओ, भाई मुझे साढ़े साती चल गई अब तो मेरा जीवन बेकार। पर ज़रूरी नहीं है कि प्लेनेट आपको प्रॉब्लम दे, क्योंकि ये ट्रांजिट है। साढ़े साती हो या किसी भी ग्रह का गोचर हो, वो तीस फीसदी से ज़्यादा आपको परिणाम दे ही नहीं सकता। आपकी कुंडली में ग्रह कहाँ बैठे हैं, क्या दशा चल रही है, षडबल क्या कहता है, वर्ग कुंडलियाँ क्या कह रही हैं, ग्रहों के अंश क्या कह रहे हैं, दशा का प्रभाव, प्रॉमिस क्या कह रहे हैं आपकी कुंडली के अंदर, वो सब चीज़ें एक अलग पार्ट है। तो यहाँ ट्रांजिट हमारे पास है जिसको हम साढ़े साती के रूप में देखते हैं। तो शनि की साढ़े साती का पहला चरण, इसमें कोई संदेह नहीं है, थोड़ा सा स्लीपलेसनेस कि भाई मुझे थोड़ी सी अनिद्रा की प्रॉब्लम हो रही है, मुझे थोड़ी नींद बहुत बढ़िया तरीके से नहीं आ रही। लेकिन वहीं कामकाज के तरीके से देखें तो ये अच्छा है, इसको मैं ख़राब नहीं मानता। शनि की कर्म की दृष्टि, शनि की दसवीं दृष्टि आपके भाग्य स्थान पर पड़ेगी। इसका मतलब है शनि आपके भाग्य को बनाने के लिए तैयार बैठे हैं कि आप कर्म तो करो, आपको बारहवें घर से जुड़ा हुआ कर्म करो, आप कोशिश ही मत करो कि मुझे एक स्थान पर बैठ के ठिया बंद काम करना है। आप अपने आप को बाहर से जोड़ो। जो लोग विदेश से जुड़ के नौकरी करना चाहते हैं उनके लिए ये एक बहुत अच्छा समय है कि आप विदेश के लिए ट्राई करो, आप जाकर विदेश में अच्छा पैसा कमा सकते हो। अब शनि इस वर्ष में वक्री भी हो जाएंगे। शनि क्या होंगे, सत्रह जून को वक्री होंगे और चार नवंबर तक वक्री रहेंगे। अब सत्रह जून से लेके चार नवंबर तक वक्री होने पर ग्रह का फल ऐसा ही रहेगा जैसा है।
ग्रह पहले के मुकाबले बली हो जाएगा, लेकिन वो बली दोनों तरफ से होगा, क्योंकि वक्री होने पे प्लेनेट की स्ट्रेंथ बढ़ती है। जब वो बली होगा तो बली होने से क्या होगा, द्वादश भाव का मालिक बली हो रहा है, शनि बल हो रहा है, यानी कर्म करने की इच्छा पहले के मुकाबले बढ़ जाएगी, पहले के मुकाबले आप ज़्यादा मेहनती हो जाएंगे। लेकिन ट्वेल्थ हाउस राशि से द्वादश में गया हुआ वक्री शनि अगर चल रहा हो तो ये हेल्थ इश्यूज देता है। तो स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखें, खर्च पर थोड़ा संयम रखें। अत्यधिक खर्च के कारण तनाव हो सकता है, आय से अधिक कभी-कभी खर्च बढ़ सकता है। आपके द्वारा जोड़ा गया पैसा आपने संचय कर लिया और आपको एकदम से कोई पैसे जगह पर पैसे का इन्वेस्टमेंट करना पड़ गया, ये चीज़ आपको तकलीफ दे सकती है। तो उस चीज़ को आपको यहाँ ध्यान में रख के चलना होगा। अब इसी चीज़ में अगर हम एक चीज़ को और जोड़ते हैं तो वो है बृहस्पति। कि बृहस्पति शनि ने तो अपना काम कर दिया शुरू, शनि ने तो साढ़े साती का चरण भी दे दिया, आपको रिजल्ट भी देंगे जैसे मैंने आपको बताए हैं। अब बृहस्पति को कहा गया है धन का कारक। अच्छी बात यह है कि बृहस्पति अप्रैल के महीने तक, मैं आपको बता देता हूं कि 21 अप्रैल 2023 तक बृहस्पति देव मेष राशि के अंदर ही ट्रांजिट करेंगे और बृहस्पति ट्रांजिट करते हुए मीन राशि के अंदर ही रहने वाले हैं, उसके बाद वो मेष में जाएंगे। यानी सबसे अच्छी बात यह है कि आप जनवरी से लेके अप्रैल तक का समय अगर देखो तो उसमें आपके भाग्य स्थान पर शनि बृहस्पति का दोहरा गोचर पड़ रहा है। अब शनि और बृहस्पति का दोहरा गोचर, यानी बृहस्पति की दृष्टि भी यहाँ, शनि के भी, अब नाइन्थ हाउस प्रफुल्लित होगा। नौवां घर भाग्य के लिए अच्छा समय है, आपका भाग्य फलीभूत होगा, इसको हम ये कह सकते हैं। नाइन्थ हाउस धार्मिक यात्रा कराने का एक समय है कि ये समय आपको धार्मिक क्रियाकलाप, धार्मिक यात्रा या धार्मिक संस्थानों से जुड़कर काम करा सकता है, सामाजिक कार्य करा सकता है। वेद वेदांग अध्ययन अध्यापन शिक्षा प्रारंभ करने के लिए समय अच्छा है। इसको हम संतान प्राप्ति का समय भी कहते हैं। ये हायर एजुकेशन के लिए भी अच्छा समय है कि आपको यदि कोई शिक्षा में कोई हायर एजुकेशन करनी है, मान लो किसी को नेट करना है, पीएचडी करनी है, मास्टर्स डिग्री करनी है या और आगे पढ़ना है, या ज्योतिष वेद वेदांग कर्मकांड जैसे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, पुराण पढ़ने हैं, उनके लिए ये अच्छा समय है कि स्टार्टिंग कर सकते हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा। अब बृहस्पति तो जब तक यहाँ रहेंगे तब तक तो बृहस्पति का संबंध जो है पंचम, सप्तम और नवम से बनेगा ही बनेगा। यानी जब नवम से बन रहा है दोहरे गोचर का संयोग, तो जनवरी से अप्रैल तक बहुत अच्छा समय है मीन राशि के जातकों के लिए संतान प्राप्त करने के लिए। कि अगर कंसीव नहीं हो रहा है तो ये वो समय है जो कंसीव कराएगा, ये वो समय है जो आपको संतान का लाभ देगा। तो उस हिसाब से, उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन बढ़िया हो जाएगा। अब बृहस्पति क्या है, परिवर्तन करेंगे 21 अप्रैल को, और बृहस्पति आपकी राशि को छोड़कर पहुंच जाएंगे मेष राशि के अंदर। मेष राशि मंगल प्रधान राशि है, अग्नि तत्व राशि है। अग्नि तत्व राशि में बृहस्पति अगर जाए तो कभी-कभी समझदार होते हुए भी व्यक्ति गलती कर देता है।
कभी-कभी सावधानी होते हुए भी, समझदारी होते हुए भी, विवेक होते हुए भी आपको जल्दबाजी कर जाएंगे, क्योंकि ये मंगल की अग्नि तत्व राशि है। लेकिन बृहस्पति का धन भाव में जाना बुरा नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम राहु से आएगी। ये बात आप समझने की कोशिश कीजिए कि 21 अप्रैल के बाद होने वाला क्या है, कि 21 अप्रैल के बाद बृहस्पति का राशि परिवर्तन होगा। बृहस्पति मीन राशि से निकलकर पहुंच जाएंगे मेष राशि के अंदर, जहां पर पहले से राहु विराजमान है, जहां बनेगा गुरु राहु का योग और शनि की पड़ेगी तीसरी दृष्टि। अब दूसरे भाव के ऊपर धनकारक गुरु राहु केतु अक्ष पे जब शनि से दृष्ट हो तो पैसे से संबंधित चिंता, जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा कि शनि की तीसरी दृष्टि पैसे से संबंधित खिंचावट देती है, पैसे से संबंधित संघर्ष को बढ़ाने वाली होती है। वही सेम सिचुएशंस यहाँ से निकल के आ रही है कि गुरु अपनी जगह अच्छे तो हैं कि राशि का मालिक अपने से दूसरे में, दशम का मालिक अपने से पांचवें में, ये कॉम्बिनेशन अच्छा तो है, लेकिन इसके साथ राहु होना और शनि की दृष्टि होना, इसको कहते हैं आप अपनी बुद्धिमानी का सही समय पर सही परिचय नहीं दे पाएंगे, आप अपने फैसलों का सही समय पर लाभ नहीं उठा पाएंगे, आप अपनी बोलचाल का सही समय पर फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। जहां पर सही समय पर बोलने की ज़रूरत होगी वहां आप चूक जाएंगे। ये कॉम्बिनेशन आता है क्योंकि गुरु राहु का एक योग जो होता है ये बृहस्पति को भ्रमित करता है। राहु यहाँ बृहस्पति पर ग्रहण लगाने का प्रयास करेगा। राहु यहाँ कोशिश करेगा कि मैं बृहस्पति की बुद्धि को किस प्रकार से भ्रमित करूं, क्योंकि बृहस्पति चलेगा सीधा, राहु चलेगा उल्टा, तो ये दोनों प्लेनेट एक दूसरे की तरफ आते हुए दिखाई देंगे। इसलिए इस कॉम्बिनेशन में थोड़ा प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है कि आपको अपने बृहस्पति को काबू में रखना है, आपको अपने राहु को काबू में रखना है, अन्यथा सब कुछ ठीक ठाक चलने के बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप खुद विचार करना कि भाई मेरे अपने डिसीजंस की वजह से मुझे प्रॉब्लम हो गया, मेरे अपने वजह से मुझे दिक्कत हो गई, इसीलिए, क्योंकि उस दौरान शनि की दृष्टि भी आपके ऊपर होगी। एक समय आएगा जब बृहस्पति वक्री होंगे। ये भी मैं आपको बता देता हूं कि बृहस्पति जो है 4 सितंबर से 31 दिसंबर तक वक्री रहेंगे धन भाव के अंदर। अब धन भाव में वक्री ग्रह हो गए, साथ में एक और वक्री ग्रह राहु भी, और उस दौरान शनि भी वक्री होकर इस पर दृष्टि देंगे, यानी ये समय आपके लिए थोड़ा ज़्यादा टफ साबित हो सकता है। थोड़ा सा ध्यान रखना होगा 4 सितंबर से 31 दिसंबर। अब राहू-केतु तो 30 अक्टूबर तक इन्हीं राशियों में रहने वाले हैं।
तो यानी राहु केतु का जो ऑलमोस्ट 2023 का फल है वो इसी राशि में रहेगा, लेकिन 21 अप्रैल से 30 अक्टूबर के बीच राहु बृहस्पति के साथ रहेंगे, शनि से दृष्ट भी रहेंगे बृहस्पति राहु, दोनों वक्री भी होंगे। इसलिए 21 अप्रैल के बाद आपकी बढ़ जाती हैं सावधानियां कि अगर आपको पैसा चाहिए, आपको धन संचय चाहिए, आपको काम धंधे में तरक्की चाहिए, चाहे नौकरी में हो चाहे व्यापार में हो, तो आपको ये बातें समझनी होंगी कि कहाँ कितनी ज़रूरत है, कहाँ कितना बोलना है। ज़रूरत से ज़्यादा बुद्धि नहीं चलानी, ज़रूरत से ज़्यादा दिमाग चलाने की ज़रूरत नहीं है, अन्यथा इस ग्रह के कारण आपको नुकसान संभव है। ये ग्रह कहते हैं सब कुछ समझदारी होते हुए भी मैंने अपने आप अपनी गलतियों से नुकसान कर लिया। तो करना क्या है, देखिए एक बात ध्यान रखिए, 21 अप्रैल के बाद से आप अपने जीवन में दो चीज़ें डाल लीजिए। पहला, बृहस्पति को स्ट्रांग कीजिए। आप बृहस्पति को स्ट्रांग करने के लिए बहुत सारे उपाय होते हैं, लेकिन मैं बीज मंत्र पर अच्छा विश्वास रखता हूँ कि आप बृहस्पति का बीज मंत्र ओम ब्रह्म बृहस्पति नमः, इसको शुक्ल पक्ष के बृहस्पतिवार से शुरू करना और तीन माला रोजाना जपनी शुरू करना, और साथ में एक रुद्र गायत्री मंत्र ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्, इसकी एक माला का जाप शुरू कर देना। केसर का तिलक लगाना शुरू कर देना अपने मस्तक पर, अपने कंठ पर और अपनी नाभि पर, या हल्दी का तिलक लगा लेना। सीधे हाथ में यदि आप पुखराज पहनते हैं तो बात अलग है, अगर आप नहीं पहनते हैं तो इसमें एक गोल्ड की रिंग पहन लेना। कोई भी रिंग घर में अगर हो तो चौड़ी सी एक रिंग गोल्ड की यहाँ पहन लेना। नहीं है रिंग तो कोई बात नहीं है, मत पहनना, लेकिन जो उपाय बताएं, जो मंत्र जाप बताएं, वो आपके लिए करना अनिवार्य है, अन्यथा आप बृहस्पति के अच्छे फल नहीं ले पाएंगे, क्योंकि बृहस्पति यहाँ पहुँचने के बाद दूषित हो रहा है। यहाँ बृहस्पति राहु केतु के गिरफ्त में भी जा रहा है और यहाँ बृहस्पति शनि से दृष्ट भी होगा, यहीं पर बैठ के बृहस्पति वक्री भी होंगे और शनि भी वक्री होकर इसी भाव पर दृष्टि देंगे। इसका मतलब है कि 21 अप्रैल के बाद से जो चेतावनी शुरू आपके लिए होती है उसमें किन-किन बातों का ध्यान रखना है वो मैंने आपको यहाँ बता दिया है। उपायों करने से आपको सारी चीज़ों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। राहु आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, बृहस्पति आपके फुल फ्लैश रिजल्ट देंगे, क्योंकि बृहस्पति यहाँ से बैठकर छठे भाव, आठवें भाव और दसवें भाव पर दृष्टि भी दे रहे होंगे। अब छठा घर रोग ऋण रिपो, बहुत बार देखा है कि दूसरे घर का बृहस्पति हो तो बीमारियों पर पैसा खर्च करा देता है, अड़चने सामने ला देता है, लेकिन कहीं ना कहीं काम चलता रहता है कि जी पैसा तो किसी ना किसी साधन से आ रहा है, लेकिन पैसे को हम जोड़ नहीं पा रहे, संचय नहीं कर पा रहे। उसके लिए उपाय करिएगा। आप करेंगे उपाय तो प्रॉब्लम से दूर रहेंगे, अगर उपाय नहीं करेंगे कि हमें उपाय नहीं करने, जो होगा देखा जाएगा, तो आप देखिएगा पूरे उसमें प्रॉब्लम्स में आप फंसे हुए रहोगे।
तो यहाँ मैंने आपको समझाया कि साढ़े साती भी प्रारंभ होगी, बृहस्पति का गोचर भी चेंज होगा, राहु केतु भी बृहस्पति के साथ हो जाएंगे, शनि गुरु वक्री भी होंगे। तो 2023 में आपके लिए कैसा रिजल्ट देंगे ये चारों ग्रह मिलकर। फिर से इसी प्रकार की जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं। तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।